Hello children, welcome again. तो चलिए आज हम शुरू करते हैं। आज जानते हैं हम 24 घंटे घड़ी समय के बारे में। देखो बच्चों, ये टॉपिक आपके लिए नया है, 24 घंटे घड़ी समय। देखिए, दो तरह से घड़ी को देखने का, घड़ी का में समय देखने की दो तरह की प्रणाली होती है। एक होती है 12 घंटे घड़ी समय। ये तो सभी बच्चे जानते हैं। इस जैसे हमारी जो घड़ी होती है, जो नॉर्मल घड़ी होती है जिसमें एक से 12 तक के अंक लिखे होते हैं, वो समय देखना हमने आपको तीन और चार में पढ़ाया था और सारे बच्चे समय देखना जानते हैं। वो 12 घंटे घड़ी समय है। अभी 24 घंटे घड़ी समय, इसके बारे में आज जानेंगे कि ये है क्या और इन दोनों में आपस में क्या संबंध है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो देखो बच्चों, सबसे पहले तो आपको मालूम है जैसे तारीख बदलती है, दिन बदलता है। जैसे आज माना सात तारीख है तो दूसरे दिन आठ तारीख हो जाती है। तो ये तारीख कित, कितने बजे से बदलती हैं? तो जैसे सबको बताया है कि जो तारीख जो बदलती है वो ठीक रात के 12 बजे से बदलती है, यानी जैसे 12 बज जाती है उसके बाद से दूसरा दिन शुरू हो जाता है रात के 12 बजे से। जैसे माना आज सात तारीख है तो जैसे ही रात के 12 बज जाएंगी तो उसके बाद जो है आठ तारीख शुरू हो जाएगी। तो जैसे हमने आपको पहले बताया था कि रात के 12 बजे से और दिन के 12 बजे तक के समय को हम कहते हैं पूर्वाह्न, और इसको हम ए एम भी लिखते हैं, पूर्वाह्न। तो जैसे ही पूर्वाह्न बोलते हैं, जैसे सात बजे पूर्वाह्न बोला तो इसका मतलब सुबह के सात बजे, या एक बजे पूर्वाह्न बोला तो इसका मतलब एक बजे पूर्वाह्न का मतलब कि रात के बारह बजे के बाद एक बजे, तो एक बजे का पूर्वाह्न मतलब रात के एक बजे। ग्यारह बजे पूर्वाह्न मतलब सुबह के ही ग्यारह बजे। लेकिन जब हम अपराह्न बोलेंगे बारह बजे के बाद का, दिन के दोपहर के बारह बजे से और रात के बारह बजे का जो टाइम होता है उसे हम कहते हैं अपराह्न। अपराह्न, और उसको हम पीएम भी कहते हैं, उसको हम पीएम से भी डिनोट करते हैं। ठीक है, तो अपराह्न और पूर्वाह्न का समय आपको मालूम है, रात के 12 बजे से और दोपहर के 12 बजे तक का जो समय है उसको हम पूर्वाह्न कहते हैं। और 12 बजे के बाद से दोपहर में और रात के 12 बजे तक का जो समय होता है उसे हम अपराह्न कहते हैं। ठीक रात के जैसे ही 12 बजते हैं, ठीक 12 बजते हैं तो उसको हम कहते हैं मध्यरात्रि। जैसे ही रात के 12 बजते हैं तो इसको कहते हैं मध्यरात्रि, इंग्लिश में कहते हैं इसको मिडनाइट। और जैसे ही दिन के ठीक 12 बजते हैं, ठीक 12 बजते हैं तो इसको कहते हैं मध्याह्न, इसको कहते हैं हम मध्याह्न। तो रात के 12 बजे का टाइम, ठीक 12 बजे के टाइम को मध्यरात्रि, और दिन के 12 बजे के ठीक 12 बजे के टाइम को मध्याह्न या नून कहते हैं। ठीक है, तो आफ्टरनून, आफ्टरनून आपने जैसे आप गुड आफ्टरनून कहते हैं, आफ्टरनून माने नून के बाद का समय, यानी 12 बजे के बाद का समय, 12 बजे के बाद का समय। तो बारह बजे के बाद का समय जैसे बारह बज के एक मिनट है तो ये अपराह्न में होगा, बारह बज के दो मिनट ये अपराह्न होगा एक, ठीक है। तो बारह बजे दिन के बारह बजे के बाद का समय ऐसे होता है। अब देखिए बच्चों, चौबीस घंटे घड़ी वाले समय में क्या होता है कि जैसे 24 घंटे घड़ी वाला समय अक्सर क्या होता है, जैसे रेलवे टाइम टेबल जो होता है, रेल के टिकट में जो टाइम लिखा होता है, या आप कभी जहाज़ में सफ़र करेंगे भविष्य में भी तो आप बहुत छोटे हैं, तो आप देखना जहाज़ के उसमें टाइम लिखा होता है, उसमें भी जो है 24 घंटे वाला जो समय लिखा होता है। कई बार टेलीविज़न में देखते हैं आप, तेईस बज के इतने मिनट नीचे लिखा लिख के आता है कई चैनल्स में। तो वो अब आप कहेंगे तेईस तो कभी बजती नहीं है, बारह के बाद तो फिर एक बजती हैं, दो बजती हैं, तो वो जो तेईस बजती हैं, चौबीस बजती हैं या पंद्रह बजती हैं, सत्रह बजती हैं, यही हमारा चौबीस घंटे घड़ी वाला जो है समय प्रणाली है। तो इसको सीखते हैं कि ये होता क्या है। तो देखो बच्चों, यहाँ पहले हम चलते हैं ए एम में, यानी रात के बारह बजे से और दिन के बारह बजे वाले समय में। अभी मैं ये दोनों प्रणाली आपको समझाता हूँ और उसके बाद हम देखेंगे कि दिन के बारह बजे के बाद से और रात के बारह बजे तक का यानी अपराह्न का समय। तो पहले इसमें देखिए आप, इसको फोकस करते हैं। तो पहली चीज़ तो आप ये याद रखिए कि जो 24 घंटे घड़ी समय होता है ये चार अंकों में लिखा जाता है। इस समय को हमेशा चार अंकों में लिखा जाता है, पहली बात। दूसरा, 24 घंटे घड़ी समय में अपराह्न या पूर्वाह्न, ए एम पी एम कुछ नहीं लिखा जाता, सिर्फ क्या लिखा जाता है, घंटे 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 उसके आगे ये लिखा जाता है, ठीक है। अब लिखते कैसे हैं देखिए, जैसे ठीक 12 बजे मध्य रात्रि होती है तो हम 12 घंटे वाले समय में जैसे आप देखते हैं, हम कहते हैं रात क्या बज गया, क्या कहते हैं रात के 12 बज गए, इस तरह से लिखते हैं हम। ये हो गया मध्य रात्रि, ये हो गया मध्य रात्रि, ठीक रात के 12 बजे जिसके बाद से दिन बदलता है मध्य रात्रि। लेकिन 24 घंटे घड़ी प्रणाली में इसको कहते हैं हम ज़ीरो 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 ज़ीरो। मैंने कहा था ना चार अंक तो चार बार ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, और इसके आगे लिखेंगे घंटे, ज़ीरो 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 आवर्स। तो ज़ीरो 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 आवर्स या ज़ीरो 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 चार घंटे, इसका मतलब क्या हुआ, मध्य रात्रि। 24 घंटे घड़ी प्रणाली में ऐसे लिखेंगे, या इसको दूसरे तरीके से भी लिखते हैं, इसी 24 घंटे प्रणाली में इसको लिखते हैं two four zero zero, two four zero zero घंटे, ठीक है। अभी मैं बताऊंगा ऐसा क्यों लिखते हैं इसको। देखिए ज़ीरो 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 तो इसलिए लिखते हैं कि दिन खत्म हो गया और अब यहाँ से समय शुरू हो रहा है दूसरे दिन का, इसलिए 24 घंटे घड़ी प्रणाली में ज़ीरो ज़ीरो कर देते हैं उसको कि ये ज़ीरो ज़ीरो हो गया, अब दूसरे दिन का समय शुरू होगा, समझ गए। और चौबीस ज़ीरो ज़ीरो घंटे क्यों लिखते हैं ये भी आपको बताऊंगा मैं, ठीक है, अभी आपसे पीछे। अब आप यहाँ पे देखिए, जैसे रात के बारह बज के दस मिनट हो गए, जैसे रात के बारह बज के दस मिनट हो गए, तो हम उसको जैसे जो बारह घंटे घड़ी प्रणाली है, जैसे हम घड़ी में देखते ही हैं, हम उस समय को ऐसे लिखते हैं ज़ीरो बज के दस मिनट। ज़ीरो बज के मतलब रात के बारह बज के दस मिनट, यानी वो दिन का ख़त्म हो गया और दूसरे दिन के दस मिनट हो गए। इसका मतलब यह है कि दूसरे दिन के दस मिनट हो गए, क्योंकि बारह बजे तो वो पहले वाला दिन ख़त्म हो गया, तो इसीलिए हम उसका ऐसे लिखते हैं ज़ीरो बज के दस मिनट। ये किस प्रणाली में लिखते हैं हम? ये लिखते हैं हम बारह घंटे घड़ी प्रणाली में, जो हम जैसे हम लिखते ही हैं, जो समय होता ही है, जो नॉर्मल घड़ी का समय है। लेकिन इसी को हम कैसे लिखेंगे चौबीस घंटे घड़ी प्रणाली में? देखिए इसको भी बिल्कुल वैसे ही लिखा जाता है जैसे ये है, लेकिन सिर्फ अंतर क्या होता है, उसमें चार अंक होते हैं जैसे मैंने बताया था। तो अब यहाँ तो तीन ही अंक हैं, तो वहाँ पे दो ज़ीरो लिख देते हैं और बाकी तो ये लिखते हैं। देखिए एक ज़ीरो की जगह क्या लिखेंगे, दो ज़ीरो, क्योंकि चार अंक होने हैं। और बाकी ये हटा देते हैं, ये जो ये दो बिंदी वाला जो चिन्ह है इसको हटा देते हैं और सीधे लिख देते हैं दस। और यहाँ पे लिख देते हैं, देखिए यहाँ पे तो हमें लिखना पड़ेगा ना कि ये पूर्वाह्न का समय है, जब हम चौदह बारह घंटे घड़ी समय वाले में देखेंगे, लेकिन इसमें हमें पूर्वाह्न नहीं लिखना पड़ेगा। मैंने जैसे कहा था इसमें सिर्फ लिखते हैं आगे से घंटे। तो समझ रहे कि जैसे ज़ीरो बज के दस मिनट पूर्वाह्न, ये तो बारह घंटे घड़ी प्रणाली में लिखा जाता है, और ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो घंटे ये लिखा जाता है चौबीस घंटे घड़ी प्रणाली में। ऐसी देखिए जब रात के बारह बज के उनसठ मिनट हो जाते हैं, जब रात के बारह बज के उनसठ मिनट हो जाते हैं, तो हम इसको बारह बज के उनसठ मिनट को कैसे लिखेंगे, ज़ीरो बज के उनसठ मिनट। ज़ीरो बज के क्यों? क्योंकि ये दूसरे दिन के उनसठ मिनट हुए हैं केवल। बारह बजे को हम ज़ीरो मान लेते हैं रात के बारह बजे, तो हम ऐसे लिखते हैं। और यहाँ पे लिख देते हैं हम ए एम या पूर्वाह्न, ए एम या पूर्वाह्न, यानी इससे हमें पता लग जाता है कि ये रात के बारह बज के उनसठ मिनट है। लेकिन इसको 24 घंटे घड़ी प्रणाली में मैंने जैसे बोला था इसमें चार अंक होने चाहिए, तो एक ज़ीरो की जगह दो ज़ीरो और बाकी उनसठ मिनट को ऐसे ही लिखेंगे, ये हटा देंगे इसमें से कॉलन, ये कहीं नहीं लगता 24 घंटे घड़ी। और पूर्वाह्न अपराह्न कुछ नहीं लिखा जाता, यहाँ पे लिखा जाता है घंटे, सिंपल। तो ये बहुत आसान है। जैसे माना पाँच बज के तीस मिनट बजे हैं सुबह के, पाँच बज के तीस मिनट, तो हम इसको ऐसे लिखते हैं और यहाँ पे हम लिख देते हैं पूर्वाह्न, क्योंकि सुबह के हैं ये, तो हम लिख लिखेंगे पूर्वाह्न या ए एम, पाँच बज के तीस मिनट। चौबीस घंटे घड़ी प्रणाली में देखिए चार अंक होने चाहिए, यहाँ पे तो तीन ही अंक है, पाँच तीन जीरो, तो एक पहले शून्य लगाएंगे, फिर पाँच लगाएंगे, फिर ये हटा देंगे, यहाँ पे तीन जीरो और यहाँ पे लिख देंगे हम घंटे। तो सिंपल है, चौबीस घंटे घड़ी प्रणाली में समय को लिखना सिंपल है। अब ऐसी जैसे ग्यारह बज के पंद्रह मिनट है सुबह के पूर्व पूर्वाह्न के, तो हम इसको ऐसे लिख लेंगे वन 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 फाइव, ये देख रहे होंगे आप यहाँ पे लिखे हुए हैं मैंने। ऐसी दिन के जब बारह बजे हैं तो हम लिखते हैं बारह बजे। अब हम यहाँ पे पूर्वाह्न या अपराह्न नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे, ठीक दिन के बारह बजे तो हम लिखेंगे मध्याह्न, क्या लिखेंगे, मध्याह्न, बारह घंटे घड़ी प्रणाली में। और इसको इसमें लिखेंगे हम, क्योंकि देखिए चार चार अंक है इसमें, बारह जीरो जीरो, तो यहाँ पे बारह जीरो जीरो और यहाँ पे घंटे, चौबीस घंटे घड़ी प्रणाली में इसको ऐसे लिखेंगे। तो सिंपल अभी मैंने आपको लिखने का तरीका बताया कि आप इसको 24 घंटे घड़ी प्रणाली में कैसे लिखेंगे और 12 घंटे घड़ी प्रणाली में कैसे लिखेंगे। ये बात हो रही है सिर्फ रात के बारह बजे से और दोपहर के बारह बजे तक। लेकिन अब जब बारह बजे के बाद का समय होता है दोपहर में, अब यहाँ देखिए कि हम इसको 24 घंटे घड़ी प्रणाली में कैसे लिखते हैं और 12 घंटे घड़ी प्रणाली में कैसे लिखते हैं। देखिए जैसे बारह बज के एक मिनट है अपराह्न, अब देखिए क्योंकि दिन के बारह बजे का बाद का समय है तो हम यहाँ पर लिखेंगे अपराह्न। तो सिंपल है, इसके लिए जैसे मैंने आपको बताया था इसमें वही करेंगे, चार अंक हैं बारह जीरो एक, और यहाँ पे अपराह्न की जगह घंटे लिख देंगे और हो जाएगा। ऐसी बारह बज के उनसठ मिनट में भी बिल्कुल ऐसे ही लिखेंगे। तो बारह बज के उनसठ मिनट तक तो बहुत सिंपल है, दिन के बारह बजे, रात के बारह बजे से और दिन के बारह बजे के बारह बजकर उनसठ मिनट तक तो लगभग लगभग एक जैसा ही लिखा जाता है, सिर्फ थोड़ा सा अंतर होता है कि ये दो बिंदी वाला निशान हट जाता है और अपराह्न पूर्वाह्न नहीं लिखते हैं चौबीस घंटे घड़ी प्रणाली में, और उसकी जगह क्या लिखते हैं घंटे। लेकिन अंतर शुरू होता है ठीक एक बजे से, जब दिन के एक बजते हैं। अब यहाँ से आपको समझना होगा, जब दिन के एक बजते हैं तो जैसे हम बारह घंटे घड़ी प्रणाली में लिखते हैं समय, तो हम लिखते हैं एक बजे और यहाँ पे लिख देते हैं अपराह्न। आपको मालूम है इस तरह से लिखा जाता है, अपराह्न लिख देते हैं या इसको लिख देते हैं पीएम। आपको मालूम है दिन के बारह बजे के बाद से पीएम शुरू हो जाता है, पीएम लिखते हैं। लेकिन इसको चौबीस घंटे घड़ी प्रणाली में क्या लिखते हैं तेरह। देखिए दिन के बारह बजे तो दिन के फिर एक बजते हैं, तो यहाँ पर चौबीस घंटे घड़ी प्रणाली में दिन के एक बजे को बोलते हैं तेरह, यानी बारह के बाद तेरह, फिर चौदह, ऐसे बजती है। ऐसे नहीं कि बारह के बाद एक दो, ये होता है बारह घंटे घड़ी प्रणाली में। लेकिन चौबीस घंटे घड़ी प्रणाली में क्या होता है, दिन के बारह बजे के समय को क्यों हम ऐसे पढ़ते हैं, जब एक बजता है तो बारह के बाद हम तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, यानी अगर शाम के छः बजे तो हम बोलेंगे अट्ठारह बजे हैं चौबीस घंटे घड़ी प्रणाली में। उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस और फिर रात के बारह बजे तो वो चौबीस बज जाती हैं। तो इसीलिए यहाँ मैंने आपको पहले बताया था कि हम ज़ीरो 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 घंटे को या तो ऐसे लिखते हैं रात के मध्य रात्रि बारह बजे को, या हम लिखते हैं उसको चौबीस ज़ीरो ज़ीरो घंटे। चौबीस क्यों लिखते हैं? क्योंकि दिन के जब बारह, दिन के जब एक बजते हैं तो उसको तेरह पढ़ा जाता है, उसको तेरह बोला जाता है चौबीस घंटे घंटे। दिन के दो बजते हैं उसको चौदह, यानी बारह के बाद तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, दिन के समय को इस तरह से पढ़ा जाता है एक बजे से। तो यानी होता क्या है उसमें, इसमें जो जैसे एक बजे हैं बारह घंटे घड़ी प्रणाली में दिन में, तो हम इसमें बारह जोड़ देंगे, क्योंकि बारह के बाद हम तेरह पढ़ेंगे तो बारह और एक तेरह। ऐसी ये दो बजी हैं, दो बजी हैं तो दो बजे हैं तो इसमें फिर बारह जोड़ देंगे तो बारह और दो चौदह, तो इसको ऐसे लिख देते हैं चौदह जीरो जीरो घंटे। अब देखिए यहाँ पे पाँच बज के बीस मिनट हुआ है, कब का, अपराह्न का, तो घंटे में बारह जोड़ना है आपको, जैसे पाँच घंटे तो पाँच बजकर है तो इसमें बारह जोड़ेंगे तो बारह और पाँच सत्रह, तो ये हो जाएगा सत्रह दो जीरो, सत्रह यानी सत्रह बजकर बीस, ये ऐसे पढ़ा जाता है घंटे।
समय आवर्स लिखा जाता है। ऐसी जैसे नौ बज के पैंतालीस मिनट कब का है? अपराह्न का है, यानी रात है। अपराह्न मतलब रात है। तो अपराह्न के समय जब भी एक बजे से समय शुरू होगा अपराह्न का तो उसमें बारह जुड़ जाएगा। अब जैसे नौ में नौ में बारह जोड़ेंगे तो इक्कीस तो इक्कीस बज के पैंतालीस मिनट तो ऐसे लिखा जाएगा, इक्कीस पैंतालीस घंटे, चौबीस घंटे घड़ी प्रणाली में। और ठीक जैसे ग्यारह बज के उनसठ मिनट है, ठीक है, तो ग्यारह में बारह जुड़ जाएगा तो बारह और ग्यारह तेईस, तो तेईस बज के उनसठ मिनट, तो तेईस उनसठ ऐसे लिखा जाएगा चौबीस घंटे घड़ी प्रणाली में। मैंने आपको कहा था चार अंक होंगे, ये बिंदी नहीं लगेगी और यहाँ पे अपराह्न पूर्वाह्न कुछ नहीं होगा, सिर्फ घंटे लिखा जाएगा, यही अंतर है इसमें लिखने में। बस आपको सिर्फ ये याद रखना है कि जब भी एक बजे से अपराह्न पीएम शुरू होता है तो उसमें घंटे में बारह जोड़ना है आपको। अब आपको कुछ भी लिखा है, माना आपको सात बज के तीस मिनट अपराह्न लिखा हुआ है, बारह घंटे घड़ी प्रणाली में, ठीक है, अपराह्न लिखा है तो निश्चित रूप से बारह घंटे घड़ी प्रणाली में है, ठीक है, या पूर्वाह्न लिखा है, तो आपको कुछ नहीं करना है। इस बारह आपने देखा अपराह्न का समय है तो सात में कितना जोड़ देना आपको, बारह, तो बारह और सात कितना हो जाएगा उन्नीस, ये बिंदी नहीं लिखनी है और सीधे आपको तीस मिनट वैसे ही रहेगा और यहाँ पे लिख देना है घंटे, ये बदल लिया आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। माना आपको रात के ग्यारह बज के तीस मिनट है, यहाँ पे ग्यारह बज के तीस मिनट अपराह्न है, तो आपको मालूम है रात के अपराह्न है, पीएम है, तो रात के ग्यारह बज के तीस मिनट है, बारह घंटे, तो इसको सिर्फ क्या करना है ग्यारह में, क्योंकि ग्यारह घंटे तो ग्यारह में आपको बारह जोड़ना है, तो ग्यारह और बारह हो जाएगा तेईस, तो तेईस तीस और यहाँ पे लिख देना है घंटे, इस तरह से लिखा जाएगा। और ठीक रात के जैसी ही बारह बजेंगी आप उसको ट्वेंटी फोर ज़ीरो ज़ीरो घंटे भी बोल सकते हैं या ज़ीरो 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 घंटे भी ऐसे भी लिखा जाता है, ठीक है। अब 12 घंटे घड़ी प्रणाली को 24 घंटे घड़ी प्रणाली में कैसे बदलें या 24 घंटे घड़ी प्रणाली में ग्यारह बारह घंटे घड़ी प्रणाली में कैसे बदलें, इसके लिए कुछ नियम है, उसको हम अगले वीडियो में देखेंगे। So thanks.